दोस्तों गर्भावस्था के दौरान लौकी का सेवन सुरक्षित है। गर्भावस्था में कितनी मात्रा में लौकी खाना सुरक्षित है। में लापकारी हो सकता है। गर्भावस्था में लौकी खाने का सबसे अच्छा समय कब है। फिलहाल इस संबंद में कोई वैज्ञानिक शोधु पलब्ध नहीं है। इसलिए यह कहना मुश्किल है कि गर्भावस्था की कौन सी तिमाही में लौकी का सेवन करना चाहिए। वह इसके पॉष्टिक तत्वों की बात करें तो इसमें फोलेट, कैल्शियम, फोटेशियम, विटामिन सी होता है। साथ ही इसकी तासीर ठंडी होती है जिस कारण इसका सेवन संतुलित मात्रा में पूरी गर्भावस्था में किया जा सकता है। आप जानते हैं लौकी में 9.54 ग्राम पानी की मात्रा होती है। इसके अलावा लौकी में मौजूद पोशक तत्व कुछ हिस प्रकार हैं। एनजी 14 KCL, काबोहाइडरेट 3.39 ग्राम, केलशियम 26 मिली ग्राम, मेगनीशियम 11 मिली ग्राम, फोसफोरस 13 मिली ग्राम, पोटेशियम 150 मिली ग्राम, सोडियम 2 मिली ग्राम, विटामिन C 10.1 मिली ग्राम, फोलेट 6 माइक्रो ग्राम, विटामिन A 16 IU, हम जानेंगे कि विटामिन सी में लौकी खाने के फायदे, प्रेगननसी में लौकी के फायदे, यहां हम लौकी में मौझूद पोशक तत्मों के आधार पर इसके लाब बता रहे हैं। इम्यूनिटी के लिए गर्भावस्था के दोरान महिला का इम्यून पावर सही होना आवश्यक है। इससे महिला और गर्भ में पल रहा शिशू संक्रमन से बचा रह सकता है। प्रेगनेंसी के दोरान कुछ महिलाओं को शरीर में गर्मी या पसीने जैसी शिकायत हो सकती है। ऐसा हमुनल बदलाव के कारण हो सकता है ऐसे में लौकी का सेवन लापकारी हो सकता है। दरसल, लौकी को थंडी सबजेयों की श्रेनी में रखा जाता है। ऐसे में लोक मान जताओं के अनुसार लौकी का सेवन शरीर को ठंडा रख सकता है। इतना ही नहीं लौकी के गर्भावस्था मं गैस की समस्या से भी रहत दिला सकता है। Diabetes गर्भावस्था में Diabetes की समस्या भी हो सकती है, जिसे Gestational Diabetes कहा जाता है. ऐसे में इसके जोखिम से बचने के लिए लौकी का सेवन किया जा सकता है. लौकी में Anti-Diabetic गुण मौझूद होते हैं, जिस कारण इसके सेवन से गर्भावस्था में Diabetes का जोखिम कम हो सकता है. उच्छ रख्चाप के लिए गर्भावस्था में उच्छ रख्चाप का जोखिम भी बना रहता है. ऐसे में लौकी का सेवन इस जोखिम को कम कर सकता है. दरसल, लौकी में Anti-Hypertensive गुण मौझूद होता है, जिससे High Blood Pressure का खत्रा कम हो सकता है. फोलेट कर भावस्था में फोलेट योगत आहार का सेवन करना भी जरूरी है. यह गर्भपात्या शिशु में मस्तिश्क और तंत्रिका च्यूग दोश के जोखिम को कम कर सकता है. ऐसे में गर्भवती महिला पहली तिमाही से ही फोलेट के लिए आहार में लौकी को शामिल कर सकती है. कब्च से राहत गर्भवस्था के लक्षन में कब्च भी शामिल है. ऐसे में फाइबर युग ताहार इस समस्या से राहत दिलाने में सहायक हो सकता है. कब्च से राहत के लिए गर्भवती महिला फाइबर युग लौकी का सेवन कर सकती है. सिर्फ कब जी नहीं, बल्कि इसके सेवन से गैस या पेट फूलने की समस्या से भी रहत मिल सकती है अब जानते हैं प्रेग्नेंसी में लौकी की साइड एफेक्ट्स के बारे में गर्भावस्था के दौरान लौकी खाने की साइड एफेक्ट्स गर्भावस्था में किसी भी चीज का अधिक सेवन नुकसान दायक हो सकता है ऐसे में सावधानी के तौर पर नीचे हम लौकी के कुछ साइड एफेक्ट्स की जानकारी दे रहे हैं लौकी का सेवन करते वक्त इन्ही ध्यान में रखना जरूरी है ताकि इसका अधिक सेवन करने से बचा जा सके फूड पोईजनिन लौकी सेहत के लिए लापकारी है लेकिन यह लौकी के प्रकार पर भी निर्भर करता है कड़वी लौकी या लौकी का जूस फूड पोईजनिन का कारण बन सकता है ऐसे में गर्भवती महिला लौकी के सेवन से पहले सबजी या जूस की थोड़ी मात्रा किसी और को चखाए ताकि पता चल सके कि लौकी कड़वी है या नहीं वजन कम होने का जोखिम आयूरवेद में लौकी या लौकी के जूस का सेवन वजन कम करने के लिए भी किया जाता रहा है ऐसे में गर्भावस्था के दौरान इसके सेवन पर खास ध्यान देना जरूरी है इसके अधिक सेवन से वजन कम होने का जोखिम हो सकता है इसलिए गर्भावस्था के दौरान अगर किसी का वजन कम है तो वो लौकी के सेवन से पहले डॉक्टरी सलाह जरूर ले लौकी के नुकसान से बचने के लिए लौकी का सेवन करने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है लौकी का सेवन करते समय बरती जाने वाली साफधानिया लौकी के सेवन के दोरान नीचे बताई गई साफधानियों पर गौर करे हमेशा ताजी लौकी का ही चुनाव करे अगर लौकी पर किसी प्रकार दाग या छेद हो तो उसे न खरीदे ज्यादा बड़ी लौकी न खरीदे छोटी लौकी का चुनाव करे क्योंकि वो खाने में ज्यादा स्वादिश्ट होती है लौकी को बनाने से पहले उसे अच्छी तरह से धोले ताकि उस पर मौजूद गंदगी पूरी तरह से निकल जाए लौकी का सेवन करने से पहले उसकी थोड़ी मात्रा किसी और को टेस्ट कराए ताकि पता चल सके कि लौकी कर भी है या नहीं लौकी के जूस को किसी अन्य सबजी या फलों के साथ न बनाए प्रेगनेंसी में लौकी को फ्राई करके खा सकते हैं लौकी को चने की दाल के साथ बना कर खा सकते हैं लौकी की कोफते बना कर खाए जा सकते हैं